वालकम तू लर्निंग बूस्टर, यह डिचिटल लर्निंग कमपैंगिन लिटल रैड राइडिंग हुड एक बार की बात है, रैड नाम की एक छोटी लड़की थी उसने लाल हुड पहना हुआ था एक दिन, रैड की माने उसे उपहारों की एक तोक्री दी इन्हें दादी के घर ले जाओ, लेकिन सावधान रहो और रास्ते पर ही रहो, उसने चेतावनी दी जैसे ही रैड जंगल से गुजरी, उसकी मुलाकात एक धूर्ट भेडिये से हुई हेलो, छोटी लड़की तुम कहा जा रही हो, भेडिये ने बड़ी मुस्कुराहट के साथ पूछा मैं दादी के लिए कुछ उपहार लेकर उनके घर जा रही हूँ रैड ने भेडिये की चाल को समझे बिना उत्तर दिया भेडिया रैड से पहली ही तेजी से दादी के घर की ओर भाग गया उसने दर्वाजा खट-खट आया और जब दादी ने दर्वाजा खोला तो उसने उन्हें तुरंत निगल लिया और उनके बिस्तर पर जाकर लेट गया जब रैड पहुची तो उसे दादी के बारे में कुछ अजीब लगा दादी आपकी कितनी बड़ी आखे हैं उसने कहा ताकि मैं तुम्हें अच्छे से देख सकू मेरी बच्ची भेडिये ने दादी की तरह आवाज निकालने की कोशिश करते हुए उत्तर दिया जैसे जैसे रैड करीब आती गई उसने और अधिक ध्यान दिया दादी आपके कितने बड़े कान है भेडिये ने कहा ताकि मैं तुम्हें अच्छे से सुन सकू प्यारी बच्ची अंत में रैड ने कहा दादी आपके कितने बड़े दाद है ताकि मैं तुम्हें अच्छे से खा सकू, भेडिया अपने नुकीले दाथ दिखाते हुए चिलाया लेकिन ठीक उसी समय शोर सुनकर एक बहादुर लकड़ारा वहां आ गया उसने भेडिये को डरा दिया और दादी और रैड को बचा लिया उस दिन से रैड ने जंदल में हमेशा सावधान रहना सीख लिया और वे सभी हमेशा खुशी से रहने लगे